Hello friends, मैं doctor Shubham Kumar Jain, modern homeopathy में आप सभी का स्वागत है। आज मैं महिलाओं से रिलेटेड जो बीमारियां होती हैं उस टॉपिक को लेके आज बात करना चाहूँगा। उस टॉपिक को लेके आज वीडियो बना रहा हूँ। सबसे पहले हम आज बात करेंगे dysmenorrhoea की। तो dysmenorrhoea एक ऐसी कंडीशन होती है। सबसे पहले हम जानेंगे कि फीमेल्स का जो प्यूबर्टी का टाइम होता है या फिर जो उनकी रिप्रोडक्टिव पीरियड्स का जो स्टार्टिंग होता है वो कहाँ से होता है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि जो फीमेल्स होती है उसका थर्टीन टू फिफ्टीन ईयर्स की जब वो होती है, स्टार्ट होती है, तो उस समय मेंसेस जो होते हैं वो अपीयर होते हैं। उस मेंसेस अपीयर होने को हम मेडिकल टर्म में बोलते हैं मीनार्की। और ये जो पीरियड्स होते हैं ये हर मंथ आते हैं और ये लगातार चलते रहते हैं और चलते रहते हैं। ये लगभग लगभग पैंतालीस से पचास साल की उम्र तक चलते रहते हैं। उस कंडीशंस को जब वो ख़त्म होते हैं उसको हम बोलते हैं मीनोपॉज। तो क्या होता है कि मेनली जो है नॉर्मली मेंसेस जो होते हैं वो रेगुलर आते हैं, ब्लीडिंग होती है, सब कुछ होती है, बट इसमें कभी पेन नहीं होता। होता भी है लेकिन उतना सीवियर पेन नहीं होता कि जिससे कि फीमेल्स को प्रॉब्लम हो। बस इन this condition जो हम dysmenorrhoea की बात कर रहे हैं, इसमें क्या होता है कि ये जो मेंसेस होते हैं वो बहुत ही सीवियर पेन वाले होते हैं, जिससे कि क्या होती है कि जो फीमेल्स है या जो लेडी है उसको बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम्स होती हैं। अब हम बात करते हैं कि dysmenorrhoea ये मतलब इसका अगर पेन देखा जाए तो कहाँ मिलेगा। तो इसका पेन जो होता है वो मेनली देखा जाता है लोअर एब्डोमेन, मतलब पेल्विक रीजन में इसका पेन बहुत ज़्यादा मिलता है। अब हम बात करते हैं इसके कॉज की। तो कॉज जो होते हैं, कॉज को हम मैं इसको मेनली होते हैं इसके कॉज बहुत सारे, लेकिन मैं इसको एक टाइप के हिसाब से बांटना चाहूँगा। इसके टाइप्स दो होते हैं, एक प्राइमरी होता है और एक सेकेंडरी होता है, मतलब प्राइमरी dysmenorrhoea, सेकेंडरी dysmenorrhoea. तो प्राइमरी dysmenorrhoea की हम बात करते हैं और उसके कॉज के हिसाब से बात करते हैं। तो क्या होता है कि इस प्राइमरी dysmenorrhoea में सबसे पहले अगर इसको देखा गया तो ये जो होता है इसमें हार्मोनल डिस्टर्बेंस के कारण या हार्मोन का इसमें मेनली रोल रहता है। जैसे कि हम बात कर रहे हैं कि एक इसमें फीमेल्स में जो हार्मोन्स होता है वो होता है प्रोस्टाग्लैंडिन। ये हार्मोन जो होता है ये फीमेल्स के रिप्रोडक्टिव पीरियड्स के टाइम पे बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हार्मोन्स है या रोल है इसका, जो क्या करता है मेनली अगर देखा जाए तो यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शंस, यूट्रस का कॉन्ट्रैक्शंस, यूट्रस के अंदर जो मसल्स होती हैं उसका कॉन्ट्रैक्शंस या उसकी जो प्रक्रिया होती है, जो उसका कार्यकाल होता है, वो सिर्फ काम कराता है कौन, प्रोस्टाग्लैंडिन। तो इन this conditions prostaglandins का जो सीक्रेशंस होता है या जो वर्क होता है वो एक्सेसिव हो जाता है, जिसके कारण क्या होता है यूट्राइन कॉन्ट्रैक्शंस जो होता है वो बहुत ज़्यादा हो जाता है। उसके कारण क्या होता है कि सीवियर पेन स्टार्ट हो जाता है। तो जो फीमेल्स होती है वो इसको बर्दाश्त कर भी लेते हैं, लेकिन एट the time कभी कभी ऐसा होता है कि वो बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं और वो पेन सीवियर हो जाता है। सेकेंड थिंग हम बात करेंगे सेकेंडरी dysmenorrhoea. सेकेंडरी dysmenorrhoea इसमें भी हार्मोनल डिस्टर्बेंस रहते हैं, बट इसमें क्या रहता है हार्मोनल डिस्टर्बेंस तो रहेगा, लेकिन अदर में क्या रहेगा, जैसे कि पेल्विक इन्फ्लामेटरी डिजीज होंगी या यूट्रस से रिलेटेड कोई भी डिजीज होगी, जैसे कि हम बात करेंगे एंडोमेट्रियोसिस, एडिनोमायोसिस या अदर कोई ऐसा रीज़न है, या फिर जैसे कि उसके क्या होते हैं कि कभी कभी मेंसेस जो होते हैं रेगुलर आते हैं लेकिन कभी कभी इरेगुलर हो जाते हैं, पता चला दो महीने आ रहे हैं फिर तीन महीने फिर नहीं आ रहे हैं, या फिर कभी स्कैंटी हो रहे हैं फिर एक्सेसिव हो रहे हैं, तो ये सब कंडीशंस डिपेंड करती है। तो इस जब कंडीशन में अगर पेन हो रहा है उसको, तो उसको हम बोलेंगे सेकेंडरी dysmenorrhoea. अब हम बात करते हैं, जैसे कि आपने देखा डेफिनेशंस, इंट्रोडक्शंस वगैरह देखा हमने, कॉज देखा। अब बात करते हैं इसके साइन एंड सिम्टम्स की। तो साइन एंड सिम्टम्स की बात करेंगे तो जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि इसमें बहुत ज़्यादा पेन होता है, तो पेन होगा लेकिन कहाँ होगा पेन, लोअर एब्डोमेन में पेन होगा, मतलब पेल्विक रीजन में इसको पेन होगा। सेकंड थिंग क्या करेगा कि इसकी जो फीलिंग्स होगी वो फीलिंग्स क्या होगी कि एब्डोमेन पर कोई प्रेशर डाल रहा है इसको, इसको ऐसे सीवियर इसको फीलिंग्स होगी, ठीक है। और हम बात करते हैं तो इसमें देखा जाए तो इसको कभी कभी वॉमिटिंग्स की इच्छा होती है, क्योंकि इतना ज़्यादा प्रेशर उसके एब्डोमेन में होता है, तो इसके कारण क्या होता है कि जो रिफ्लेक्शन होता है वो उसको वॉमिटिंग के थ्रू देखने मिलता है। तीसरी बात करेंगे नोजिया रहेगा, वीकनेस रहेगी, फटिगनेस रहेगा। कभी कभी ये होता है कि इस कंडीशंस में एक्सेसिव मेंस्ट्रुअल फ्लो भी होता है। फिर बात करते हैं, ये हमारे नॉर्मल साइन एंड सिम्टम्स हैं, और भी अलग अलग फीमेल्स के हिसाब से अलग अलग सिम्टम्स हो सकते हैं, बट ये dysmenorrhoea में मेनली देखे गए सिम्टम्स हैं जैसा कि मैंने देखा है। अब बात करते हैं इसके इन्वेस्टिगेशंस। तो इन्वेस्टिगेशंस तो इसमें क्या है, जब फीमेल जब आती है तो उसकी कंडीशंस के ऊपर डिपेंड करता है कि वो किस लेवल पे उसका पेन हो रहा है, किस लेवल पे क्या हो रहा है। तो हम ऐसा पेन देख के ऐसा वो करके उसको डायरेक्टली अपन नहीं बोल सकते कि dysmenorrhoea है, तो हम उसको इन्वेस्टिगेशंस के लिए बोलेंगे तो यू एस जी कराना पड़ेगा अपन को। यू एस जी जब कराएंगे तब रिपोर्ट्स जो आएगी वो पता चलेगा, उसके बाद ही हम डायग्नोसिस कर पाएंगे कि ये dysmenorrhoea है क्या है। अब इसके बात करते हैं हम होम्योपैथिक रेमेडीज़ की या Homoeopathic medicine की। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि होम्योपैथी में तो बहुत सारी मेडिसिन आती हैं, साइन एंड सिम्टम्स के आधार पर अलग अलग रहती हैं, लेकिन जो मैं अपनी क्लिनिक में चलाता हूँ या जो मैंने अभी तक चलाया है, तो सबसे पहले मैं बात करूँगा मैं डिस्मिन टैबलेट की। डिस्मिन टैबलेट है जो कि एस बी एल कंपनी की है। इसके क्या करना है, आपको चार चार गोलियाँ पर डे लेना है at the before of menses, मतलब जब मेंसेस आते हैं आपके तो कम से कम दो से तीन दिन पहले से आपको स्टार्ट करना है। और साथ ही जब आपका पेन हो रहा है, जब आपको पेन हो रहा है तो उस समय पे आप हर इसको दो घंटे में ले सकते हैं। <coughs> दूसरी बात करते हैं जो हमने अपने तरीके से बनाया है, एक मदर टिंचर बनाया है। इसमें हम तीन मेडिसिन का यूज किया है। सबसे पहले सीमिसिफुगा, दूसरा मैकफॉस और तीसरा इसमें है कोलोफाइलम। तीनों को हमको सेम मात्रा में लेना है, सेम क्वांटिटी में लेना है। इन तीनों को मिक्स करना है और उसका मदर टिंचर बनाना है और फिर इन तीनों का दस दस बूंद आधे कप पानी में आपको मेंसेस के दो दिन पहले और साथ में जिस दिन आपको पेन हो रहा है उस दिन आप हर दो घंटे में इसको ले सकते हैं और आप रिजल्ट पा सकते हैं। साथ ही इसमें क्या होगा कि आप ये मेडिसिन लेंगे तो ये आपको अभी तो काम आएंगी ही आएंगी, साथ ही आपको फ्यूचर्स में पेन्स ना हो उसके लिए भी आपकी बहुत अच्छी मेडिसिन हैं। और मैं ये कहना चाहूँगा कि ये तो मेडिसिन हैं, आपको इससे फ़ायदा मिलेगा ही। अगर किसी कारणवश आपको फ़ायदा नहीं मिलता या कुछ आपको प्रॉब्लम्स और होती हैं तो आप अपने गायनेकोलॉजिस्ट या जो आपके कंसल्टेंट डॉक्टर्स हैं उनसे आप सलाह लीजिएगा और उनके दिखाइएगा। जय हिंद, जय भारत।